Hello guys, welcome back to my YouTube channel Dehradun Diaries. तो अभी मैंने zomato से एक ऑर्डर किया था, तो मैंने सोचा क्यों ना उसमें वीडियो बनाई जाए कि zomato से कैसे ऑर्डर करते, क्योंकि मेरे कई बार ना ऑर्डर ना बहुत गंदे ऑर्डर आए हैं, तो मैंने सोचा आज ट्राई करके देखें। तो मैंने यहाँ पे मसाला डोसा और प्लेन डोसा ऑर्डर किया है, जो कि 210 का था, लेकिन मैंने जब कूपन अप्लाई किया तो वो 126 कुछ का पड़ा मुझे। तो उसमें से हंड्रेड रुपीज़ कुछ मतलब लेस हो गए थे, कुछ उसमें डिस्काउंट चल रहा था। तो zomato से ऐसा पहली बार नहीं है कि मैं डिसअपॉइंट हुई हूँ, मैं काफ़ी बार पहले भी zomato से डिसअपॉइंट हुई हूँ एंड इस वीडियो में भी मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुई हूँ zomato से। तो दिखाती हूँ कैसे। तो यहाँ पे ऐसा है कि नया ऑप्शन भी आया है कि अगर आप किसी को आ, मतलब खाना भिजवा रहे हो तो उसको आप चूज़ कर सकते हो कार्ड मैसेज करके या ग्रीटिंग कार्ड उसको प्रोवाइड करके कि उसमें वो खाने के साथ कार्ड भी चला जाएगा। तो देख सकते हैं, इसमें आप मैसेज लिख सकते हो, एड्रेस और कॉन्टैक्ट लिख सकते हो एंड then proceed कर सकते हो। बट मैंने नहीं करा। तो मैंने इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि डोसा सॉगी नहीं होना चाहिए, थोड़ा क्रिस्पी होना चाहिए। फिर उसके बाद मैंने पेमेंट क्या रखी, मैंने गूगल पे रखे, तो इसमें ये सारे पेमेंट के ऑप्शंस है, ऑप्शंस बहुत सारे हैं पेमेंट के ऑब्वियसली। फिर मुझे फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक भी मिला जो मैं नेक्स्ट ऑर्डर में यूज़ कर सकती हूँ अपने। तो देख सकते हैं मेरा ऑर्डर आ चुका है। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी अपने ऑर्डर के लिए, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई थी एंड मेरे भाई और मेरी मदर को भी बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई थी। और डोसा हमारा ऑल टाइम फेवरेट है, इसलिए मैंने डोसा ऑर्डर किया था। लेकिन ये डोसा इतनी गंदी पैकेजिंग में आया, लिटरली, मतलब ऐसी पैकेजिंग कौन देता है यार। अखबार में तुम डोसा पैक करके दे रहे हो मुझे, और वो भी मतलब इतनी गंदी तरीके से दे रहे हो, मतलब वो बहुत गंदी तरीके से रखा हुआ था लिटरली। पैकेजिंग भी अच्छी नहीं थी एंड डोसे का साइज़ इतना छोटा था ना कि वो दो डोसा ना एक अकेला बंदा भी खा जाए ना तो भी उसका पेट ना भरे, इतना गंदा साइज़ था डोसे का। एंड टेस्ट वाइज तो थोड़ा ठीक था, लेकिन साइज़ वाइज बहुत बेकार था, पैकेजिंग बहुत बेकार थी, टेस्ट भी मतलब बहुत नॉमिनल था, ऐसा नहीं था आ, कि ज़्यादा अच्छा हो, बहुत ही नॉमिनल टेस्ट था। लुक एट this guys कि मतलब ये इतना सा डोसा देख सकते हो आप कितना सॉगी हो रहा है ये डोसा, जबकि मैंने इंस्ट्रक्शंस स्पेशली दिए थे कि डोसा सॉगी नहीं होना चाहिए। चलो कोई बात नहीं कि दूर से आया तो सॉगी हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन एटलीस्ट आप क्वांटिटी तो अच्छी रखो यार। अगर कोई दो डोसा मंगा रहा है तो उसकी क्वांटिटी तो अच्छी हो। फिर एट लास्ट मैंने डोसा ट्राई किया जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा लिटरली। इनका सांभर भी बहुत ज़्यादा थिन था। खैर कोई बात नहीं, zomato से मैं ऑलरेडी काफ़ी बार डिसअपॉइंट हो चुकी हूँ। सो अगर आपके भी कोई ऐसे बैड एक्सपीरियंसेस है zomato के साथ तो कमेंट करना ना भूलें। बाय।